हेलो एवरीवन, तो आज के इस ऑनलाइन लेक्चर में हम लोग नेक्स्ट एपिसोड को देखने वाले हैं जिसमें हम फ्यूचर कंटिन्यूअस के सेंटेंस को सॉल्व करेंगे। तो फ्यूचर के कंटिन्यूअस सेंटेंस को पहचानना कैसे है और किस तरह के रूल्स अप्लाई करने हैं, इन चीज़ों पे समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे यहाँ पे सेंटेंस हमारे सामने लिखा है कि मैं अपना पाठ याद कर रहा होऊंगा। तो जो काम हमें फ्यूचर में करना होता है, मतलब जो काम अभी तक हमने नहीं किया है आगे हम करेंगे, उस चीज़ को यहाँ पे हमें पहचानना है। तो सेंटेंस पढ़ने में लगेगा कि हम इसे काम करने वाले हैं, लेकिन आगे की कंडीशन में अभी हमने उसे किया नहीं है। लेकिन साथ ही साथ यहाँ पे रहा शब्द सुनाई देगा जो कि कंटिन्यू के बारे में बताएगा कि यानी वो काम जब मैं करूँगा तो लगातार करूँगा, मैं अपना पाठ याद कर रहा होऊंगा। तो ये ऐसे सेंटेंस समझ लीजिए, जैसे मान लीजिए आपके किसी फ्रेंड ने आपसे पूछा कि आप कल क्या करोगे या कल क्या कर रहे होगे, तो आप बता दोगे कि जैसे अगर मान लीजिए उसने दस बजे का समय पूछा कि दस बजे क्या करोगे, तो आप बोल सकते हो कि मैं दस बजे टीवी देख रहा होऊंगा या मैच खेल रहा होऊंगा या खाना खा रहा होऊंगा। तो जो काम आप अक्सर उस समय करते हो आप वही बात को बोलोगे कंटिन्यू में कि ये काम मैं कर रहा होऊंगा। तो इस तरीके की बात हमें बतानी होती है। तो इससे हम पहचान जाएंगे कि ये फ्यूचर के कंटिन्यूअस का सेंटेंस है। बट आपको ध्यान रखना है इन सेंटेंस में कहीं पर भी टाइम नहीं दिया होना चाहिए। अगर कोई टाइम दिया होगा तो ये फ्यूचर का कंटिन्यूअस नहीं कहलाएगा और फिर यहाँ पर रूल्स बदल जाएंगे। इसलिए जैसे इसमें कोई टाइम नहीं दिया हुआ है, यहाँ केवल इतना कहा गया कि मैं अपना पाठ याद कर रहा होऊंगा, कब, कहाँ, कितने बजे, कोई बात नहीं बताई गई है। तो बस इतनी चीज़ हमको पहचाननी है। अब इसका फॉर्मेशन का रूल क्या होगा उनको समझ लें। फॉर्मेशन के रूल में सबसे पहले हम स्टार्टिंग में लिखेंगे सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट के बाद में हम लिखेंगे विल या फिर शैल, इन दोनों में से कोई एक चीज़ हमें लगानी है। आई और वी, इन दो प्रोनाउन के साथ हम लोग जब भी कोई भी हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे तो हमेशा हम लोग शैल का यूज़ करेंगे, S H A double L. लेकिन इसके अलावा जितनी भी हैं, जैसे ही है, शी है, इट है और दे है, इन सभी के बाद या किसी का नाम है, इन सभी के बाद में हम लोग विल का यूज़ करते हैं। तो ये तरीका हमें याद रखना है कि आई और वी के साथ शैल, बाकी सभी के साथ विल का यूज़ करना है। विल के बाद में यानी विल और शैल जब हम लगाएंगे उसके बाद में हमें एक वर्ड यूज़ करना है बी ई बी का, ये बी यूज़ करेंगे, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और उसके साथ में I N G form ये यूज़ करेंगे। यानी वर्ब की I N G form हम डायरेक्टली कह सकते हैं कि वर्ब की I N G form हम तब इसके बाद में यूज़ करेंगे। तो ये प्रोसेस होगा। इसके बाद में लास्ट में हम ऑब्जेक्ट पुट करेंगे और ऑब्जेक्ट के बाद में जो भी अदर वर्ड्स होंगे सेंटेंस में उसे हम लास्ट में लिख देंगे। तो हमें ये प्रोसेस जगह पर I think clear है। <clears throat> तो ये प्रोसेस हमें यूज़ करना है और इसी के अकॉर्डिंग हम चलेंगे। तो जैसे हमारे सामने जो सेंटेंस लिखा है, मैं अपना पाठ याद कर रहा हूँ, तो मैं के अंग्रेज़ी के लिए लिखेंगे हम आई, आई के साथ जैसे कि रूल्स बताया मैंने, शैल लगाएंगे तो यहाँ लिख देंगे शैल। उसके बाद बी लगाना है, बी के बाद याद करने की अंग्रेजी होती है लर्न, तो उसके साथ हम लिखेंगे आई एन जी, तो learning, I shall be learning. अब क्या याद कर रहे होंगे, तो अपना पाठ की बात कर रहे हैं, मैं यानी मैंने कहा है मैं अपना पाठ याद करूंगा, तो यहाँ पर हम यूज़ करेंगे माई और फिर लेसन, तो I shall be learning my lesson. इस तरह से ये सेंटेंस हमारा ट्रांसलेट होके बन जाएगा। नेक्स्ट सेंटेंस बिल्कुल वैसे ही है, सेम पैटर्न पे, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, बिल्कुल आप इसी रूल पे बेस्ड होकर इसे ट्रांसलेट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर वह की अंग्रेजी लिखेंगे हम ही, और ही के बाद लिखेंगे अब विल, क्योंकि आई और वी के साथ शैल यूज़ होता है, बाकी सभी के साथ विल, तो यहाँ पे हम लिखेंगे ही के बाद में विल। तो सबसे पहले ही लिखा, उसके बाद में हम विल का यूज़ करेंगे। विल लिखने के बाद बी लिखेंगे, बी के बाद लिखा है लिखने की अंग्रेजी, तो सॉरी यहाँ पे रही होगा कहा गया है, तो यहाँ पे आप शी यूज़ करेंगे। जेंडर जो भी सेंटेंस में होता है उस चीज़ को हमें देखना होता है, तो यहाँ पे रही कहा गया है इसलिए यहाँ पे शी यूज़ कर देंगे, तो शी और फिर लिखेंगे विल बी। तो ही के साथ भी विल यूज़ होता है, शी के साथ भी, शी विल और फिर बी। उसके बाद लिखने की अंग्रेजी होती है राइटिंग, तो हम लिखेंगे शी विल बी राइटिंग और फिर क्या लिख रही, एक पत्र, तो अ लेटर, तो ये लास्ट में हम लिख देंगे इस तरह से, she will be writing a letter. तो ये सेंटेंस हमारा इस तरह ट्रांसलेट हो जाएगा। नेक्स्ट है तुम एक गीत गा रहे होगे, तो यहाँ पर भी फ्यूचर की बात कर रहे हैं, गा रहे होगे, गा रहे हो नहीं, गा रहे होगे, तो तुम से शुरू हुआ है तो वहाँ पे हम लिखेंगे यू, और यू के साथ अब हम लगाएंगे विल, क्योंकि शैल का यूज़ यहाँ भी नहीं होना है, तो यहाँ पे लिखेंगे हम यू विल। उसके बाद में बी यूज़ करेंगे, यू विल बी। गाने की अंग्रेजी होती है singing, you will be singing, और क्या गा रहे हैं, गीत, तो अ सॉन्ग, गीत के लिए हम लिखते हैं सॉन्ग। गाने की अंग्रेजी होती है सिंगिंग और गीत के लिए सॉन्ग, तो आ सॉन्ग करके लास्ट में लिख देंगे। पूरा सेंटेंस बनेगा you will be singing a song, इस तरह से सेंटेंस बन जाएगा। नेक्स्ट है वह दूध पी रही होगी, तो वह यहाँ पे लड़की के लिए बात कहा गया, फिर यहाँ लिखेंगे वैसे शी, और शी के बाद हम लगाएंगे यहाँ पर विल, तो शी विल और फिर लिखेंगे बी, शी विल बी। अब पी रही है तो उसकी अंग्रेजी हम ड्रिंक लिखेंगे और आईएनजी लगा देंगे drinking, she will be drinking milk last में हम लिख देंगे। तो इस तरह से सेंटेंस हमें ट्रांसलेट यहाँ करना है। लास्ट सेंटेंस है वे कमरे में सो रहे होंगे, तो वे की अंग्रेजी हम यहाँ लिखेंगे दे, और दे के बाद लगाएंगे विल, दे विल बी और फिर स्लीपिंग, कमरे में सो रहे हैं तो स्लीपिंग लिख देंगे यहाँ पे, they will be sleeping in room. तो ये सेंटेंस हमारा इस प्रोसेस से चेंज होके बन जाएगा, translation हो गए। तो आई होप की चीज़ें आपको क्लियर हुई कि कैसे सेंटेंस को हमें ट्रांसलेट करना है। ये उन सभी के सेंटेंस के आंसर्स हैं, आप इसे देख के समझ सकते हैं कि क्या सेंटेंस है, कैसे हमने चेंज किया है, क्या क्या आपको प्रोसेस यूज़ करना है। तो ऐसे ही सेंटेंस को आप अपने ही किसी प्रैक्टिस बुक से, कोई भी आपके पास जो ग्रामर बुक है उसे सॉल्व करें, और जो भी क्वेरी या क्वेश्चन है आप मुझे उससे उसके रिलेटेड चीज़ें पूछें। इस Web Series में कंटिन्यू बने रहें, आपको आगे बहुत ही अच्छी चीज़ें सीखने को मिलेंगी, बहुत ही अच्छे translation सेंटेंसेस देखने को मिलेंगे जो आप जनरली ट्रांसलेट नहीं कर पाते हैं, उसे यहाँ पर आप सीख पाएंगे। तो okay, thank you. Next e learning session में फिर मिलेंगे ऐसे ही एक नए वीडियो और नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए stay happy, stay safe and keep watching ASHUTOSH SIR channel.